जे धरतीमा जे गो माता गूजी रहा है मंत्र महान सुखद सुमंगल विश्व पामना जीव मात्र का हो कल्यान जे धरतीमा जे गो माता गूजी रहा है मंत्र महान सुखद सुमंगल विश्व पामना जीव मात्र का हो कल्यान सुखद सुमंगल विश्व पामना जीव मात्र का हो कल्यान जे धरतीमा जे गो माता गावो विश्वस्य मातर है वंदे गो मातर है प्राचीन काल में भारत सोनी की चिडिया घी दूद की नगियां बहने वाला देश और विश्व गुरू कहलाता था भारत की ये संब्रद्धी और ख्याती गौव संग्रक्षन गौव ग्राम आधारित अर्थ व्यवस्था और गौव संस्कृती पर आधारित भारत की जीवन पध्धती के कारण थी हमारे रिश्यों ने घोश्मा की थी गावव विश्वस्य मातर अर्थात गौव संपूर विश्व की माता है और इसके संग्रक्षन और संवर्धन से विश्व का कल्यान होगा ब्रह्मली महरशी देव रह बाबा ने कहा था गाए के पिष्ट भाग में ब्रह्मा जी मध्य में विश्व जी मुख में शिव जी रोम रोम में रिशी महरशी तैंतीज करोड देवी देवताओं का वास है आठों एश्वरी सुख सम्रदी से लेकर लक्षमी माता गाए के गोबर में निवास करती है जहां गौव के चरण पढ़ते हैं वहां देवताओं का वास रहता है गोब की महिमा अपरमबार है कृशी प्रधान देश भारत की अर्थ ववस्था का आधार गोब माता ही तो है गोव की सिवा स्वयम प्रभू भी करके कहलाए गोपाल गोव की सिवा स्वयम प्रभू भी करके कहलाए गोपाल हलको धारे चले तपस्वी युग युग से धरती के लाल मा सिष्टी से पावन नाता आनंदित कर तेरस पार सुखद सुमंगल वेश्व कामना जीव मात का हो कल्यार सुखद सुमंगल वेश्व कामना जीव मात का हो कल्यार जे धरती मा जे गो माता गो मैं धरती ही देती है अम्रत मैं फशले भरपूर पंच गव्य की महिमा अनुपम रोग पदूसन होते दूर परमसात्रिक पुर्जासती आविरत देता दो विज्ञार सुखद सुमंगल वेश्व कामना जीव मात का हो कल्यार सुखद सुमंगल वेश्व कामना जीव मात का हो कल्यार जे धरती मा जे गो माता भारत की संस्कृती मूलते गो संस्कृती है भारत की संपन्ता भारतियों को उदार बनाती है भारत का प्राकृतिक वातावरण भारत वासियों को पूर्ण जीवन दर्शन का आचरन सिखलाता है भारत और भारत की क्रिशी भारतियों को पुनर जन का सिध्धान तो समझाती है भारत की गाये हमें आध्यात्म का पाथ पाथ